Rahul Gandhi के नेतृत्व में Bharat Jodo Yatra गुरुवार शाम जम्मू में प्रवेश कर गई। जम्मू में यात्रा के प्रवेश करते ही पूर्व मुख्यमंत्री Farooq Abdullah ने Rahul Gandhi की तारीफ की। उन्होंने कहा कि वो शंकराचार्य के बाद ऐसी यात्रा निकालने वाले दूसरे व्यक्ति हैं। अब्दुल्ला ने ये भी कहा कि ये राम और गांधी का देश है, जिसके बाद वो काफी भावुक हो गए। और क्या कुछ कहा Farooq Abdullah ने, देखते हैं ये रिपोर्ट।
Rahul Gandhi की अगुवाई में Bharat Jodo Yatra इस वक्त कश्मीर से गुजर रही है। कश्मीर यात्रा का अंतिम पड़ाव है। 30 जनवरी को यात्रा श्रीनगर में समाप्त हो रही है। कश्मीर में एंट्री के वक्त फ्लैग हैंड ओवर सेरेमनी में नेशनल कॉन्फ्रेंस नेता और पूर्व मुख्यमंत्री Farooq Abdullah ने मंच से राहुल की तारीफ की। उनकी तुलना राम और महात्मा गांधी से की।
कई सदियों पहले शंकराचार्य जी आए थे, वो चले थे जब सड़कें नहीं थी, जंगल थे, वो चले थे कन्याकुमारी से कश्मीर तक। ये दूसरे शख्स हैं जिन्होंने यात्रा की है उसी कन्याकुमारी से और कश्मीर पहुंच रहे हैं। मकसद क्या है? मकसद है हिंदुस्तान को जोड़ना, भारत को जोड़ना।
Rahul Gandhi गुरुवार शाम को ही लखनपुर पहुंच गए थे, जहां उनके साथ कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun Kharge समेत कांग्रेस के कई नेता मौजूद थे। Rahul Gandhi ने महाराजा गुलाब सिंह की प्रतिमा पर श्रद्धा सुमन अर्पित किए थे। Farooq Abdullah ने मशाल जलाकर राहुल का स्वागत किया। फारूक ने अपने भाषण में राहुल की जमकर तारीफ की।
राम का जो भारत था वो था कि सब हम एक हैं, सब धर्म जो है कितने ही अच्छे हैं, कोई धर्म बुरा नहीं है, इंसान बुरा है, धर्म बुरा नहीं है। और यही यात्रा जो है आज भारत को जोड़ने की कोशिश कर रही है। जो इसके दुश्मन हैं वो भारत के दुश्मन हैं, वो इंसानियत के दुश्मन हैं, वो लोगों के दुश्मन हैं।
Farooq Abdullah का ये भाषण अब सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। आपको बता दें कि राहुल की अगुवाई में यात्रा कन्याकुमारी से 7 सितंबर को शुरू हुई थी, जो अब श्रीनगर में राष्ट्रीय ध्वज फहराने के साथ समाप्त होगी। यात्रा अब तक तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब और हिमाचल प्रदेश से गुजर चुकी है। db live ki report.